Hello guys and back with another video. आज इस वीडियो के अंदर हम लोग कंटिन्यू करेंगे हमारा यूट्यूब कैशिंग सीरीज़ का सेकंड पार्ट। एंड पिछले वीडियो में मैंने आपको जैसा कि एक्सप्लेन किया था, अगर आप पिछला वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने लिंक दिया है, आप जाके उसको चेक कीजिए। सो YouTube caching server हम लोग क्रिएट कर रहे हैं। मैंने आपको कंसेप्ट बताया था, जैसे आपने H T T P squid proxy server आपने देखा है, जो कंटेंट आपके वेबसाइट का जो कैशे क्रिएट कर लेता है, उसी तरीके से हम लोग यूट्यूब का जो वीडियोस है उसको कैश करने वाले हैं। जब जब भी कोई भी एक पर्टिकुलर वीडियो है वो भी वॉच की जाती है, फ्रीक्वेंटली अगर वॉच कर रहा है कोई भी user five to two five to ten times या five times in a day, और उसके बाद अब जब भी उसको नेक्स्ट टाइम उसको व्यू करोगे तो आपका जो वीडियो है वो यूट्यूब के सर्वर से ना आते हुए जो हमारा खुद का क्रिएट किया हुआ सर्वर है, कैशिंग सर्वर है जहाँ पर वीडियो स्टोर्ड है, वहाँ से आपको कंटेंट मिलेगा। इससे डेटा हमारा सेव होगा। सो, आप पूरा कंसेप्ट को डिटेल में आप समझ सकते हैं फर्स्ट वीडियो से मेरा। सो, हम लोग एक छोटा सा वापस से देख लेते हैं कि हम लोगों ने क्या बात करी थी। सो, हम लोगों ने बोला था कि हम लोग क्या करेंगे, एक डेटाबेस मेंटेन करके रखेंगे, लोकल डेटाबेस हमारा खुद का ही कंप्यूटर होगा, माई एस क्यू एल में यूज़ करने वाला हूँ। एंड जितने भी आप वीडियो वॉच करने वाले हो उनकी आईडीज़, ये v equal to A B C D जो we get का पैरामीटर है हमारा, गेट पैरम we है, उसकी मैं आईडीज़ को स्टोर करूंगा डेटाबेस के अंदर। एंड हर बार उसको चेक करूंगा जब भी कोई नया वीडियो आप वॉच कर रहे हो या कोई भी वीडियो वॉच कर रहे हो तो क्रोम का एक एक्सटेंशन हम लोग बनाएंगे जावास्क्रिप्ट के थ्रू। सो अगर वीडियो जो है वो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के अप होती है तो हम लोग उसको जो है रीडायरेक्ट करेंगे यूट्यूब कैशर, जैसा कि आप ये वाला नीचे से सेकंड इमेज उसमें देख सकते हो। इंटरफेस हम लोग भी इसका क्रिएट करेंगे ताकि हम लोगों को बिल्कुल यूट्यूब जैसा लुक एंड फील आए। सो, इस वीडियो के अंदर हम लोग यूट्यूब कैशिंग सर्वर्स का जावास्क्रिप्ट हम लोग बनाने वाले हैं एक्सटेंशन। एंड प्री रिक्वेसाइट में आपको बताना चाहूँगा कि अभी मैंने जो इंस्टॉल करके रखा है इसके अंदर अपाचे सर्वर इंस्टॉल किया है। एंड अपाचे सर्वर आप भी इंस्टॉल कर लो और माई एस क्यू एल वगैरह आप लोग सब सेटअप करके पी एच पी वगैरह मैं आपको अगले वीडियोस में बताऊंगा वैसे क्या क्या ज़रूरत है। मेन चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, अभी जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो लिनक्स का डिस्ट्रीब्यूशन कैली लिनक्स मैं यूज़ कर रहा हूँ। विंडोज़ की विंडोज़ यूज़र्स के लिए भी मैं इसको आगे जो है वो बनाने वाला हूँ, अभी मैं लिनक्स यूज़र्स के लिए बना रहा हूँ। अगर आप विंडोज़ यूज़र हो और अगर आपको क्रिएट करना है तो आप वर्चुअल बॉक्स में बूट कर सकते हो। आप कोई सा भी एक या तो उबंटू बूट कर लीजिए या कैली लिनक्स ही बूट कर लीजिए या सेंटोएस भी काफ़ी अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन है लिनक्स का, सो आप वो यूज़ कर सकते हैं। मैं अभी इनिशियली ये यूज़ कर रहा हूँ। एंड हम लोग आज क्रिएट करेंगे जावास्क्रिप्ट का एक्सटेंशन। सो स्टार्ट करते हैं। सो सबसे पहले मैं क्या करूँगा कि uh, एक फोल्डर के अंदर एक सेपरेट फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ कैश यूट्यूब कैशिंग के नाम का, और जितने भी सारी कोड की फाइल हम लोग रखेंगे उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर हम लोग रखने वाले हैं। सो मैं क्या करता हूँ अभी कि अपाचे के अंदर ही मैं सारा एक फोल्डर क्रिएट करके सारा कोड वहीं रख लेता हूँ। सो सी डी के अंदर C D var W W W H T M L. So Apache की डिफॉल्ट डायरेक्टरी हमारी जो है वो var W W W H T M L होती है। And index dot H T M L जो है हमारा अपाचे का डिफॉल्ट पेज है। लाइक अगर आप लोकल होस्ट को पिंग करेंगे, सो, यहाँ पर मैंने लोकल होस्ट खोला तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Apache two Debian default page. तो डिफॉल्ट पेज हम लोगों को यहाँ पर दिख रहा है। सो, यहाँ पर हम लोग एक फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं, sudo M K D I R फोल्डर का नाम आप रख लीजिए यूट्यूब कैशिंग, आपके हिसाब से आप रख सकते हैं सब कुछ। एंड मैं यहाँ पर सूडो पासवर्ड टाइप कर देता हूँ। एंड उसके बाद हम लोगों को इसको परमिशन देनी पड़ेगी क्योंकि अभी जो हम लोगों ने क्रिएट किया है वो सिर्फ आ, उसको जो है वो ओनर यानी कि रूट चेंज कर सकता है। सो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर आ, मैं सब परमिशंस सारी सेट कर लेता हूँ। Sudo chmod hyphen R seven seven seven, कोई भी इसको रीड राइट एग्जीक्यूट कर सकता है। एंड यूट्यूब कैशिंग को मैं यहाँ पर दे देता हूँ L S hyphen L. So अब इसको जो है वो कोई भी एग्जीक्यूट कर सकता है, रीड राइट एंड एग्जीक्यूट तीनों कर सकता है यूट्यूब कैशिंग के ऊपर। अब इस यूट्यूब कैशिंग के अंदर एक नया फोल्डर हम लोग क्रिएट कर लेते हैं एक्सटेंशन के नाम पर। सारा एक्सटेंशन का फाइल्स जो है वो हम लोग वहीं उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर रखेंगे। तो मैंने क्या किया, M K D I R M K D I R, यहाँ पे मैंने एक्सटेंशन नाम का एक फोल्डर क्रिएट किया। एंड एक्सटेंशन नाम का फोल्डर क्रिएट करने के बाद उसके अंदर हम लोग एंटर कर जाते हैं। एंड जो मैं यूज़ करूँगा सारे कोड्स राइट करने के लिए आईडी वो है वी एस कोड। अब आप सबलाइम भी यूज़ कर सकते हैं, नोटपैड प्लस प्लस, आपके प्रेफर्ड आईडी, मेरी प्रेफर्ड आईडी को वी एस कोड है, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। सो, मैं वी एस कोड ओपन कर लूँगा, simply code space dot type करूँगा तो उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर वी एस कोड ओपन हो जाएगा। सो, अभी हम एक्सटेंशन फोल्डर के अंदर हैं। सो जावास्क्रिप्ट का एक्सटेंशन क्रिएट, जावास्क्रिप्ट से एक्सटेंशन क्रिएट करने के लिए हमको दो बेसिकली फाइल की ज़रूरत होती है, एक manifest dot JSON file and second thing is script dot JSON, content script, जिसमें हम लोग सारा स्क्रिप्ट रखेंगे, script dot J S file. So manifest dot JSON file basically meta data about your all about your extension, की आपका एक्सटेंशन का नाम क्या होगा, description, version, version and logo आप अगर आप रखना चाहें तो उसके अंदर आप रख सकते हैं, और कंटेंट स्क्रिप्ट उसकी कौन सी होने वाली है, जो ऑल अबाउट लॉजिक कौन सी स्क्रिप्ट के अंदर लिखा हुआ होगा, एंड यूआरएल्स। सो फटाफट से हम लोग यहाँ पर सेट कर लेते हैं। अगर आपको इसके बारे में और पढ़ना है तो आप दूसरे वीडियोस पे जाकर, दूसरे चैनल्स पे जाकर आप चेक कर सकते हैं कि मैनिफेस्ट डॉट जेसन का काम क्या होता है। मैंने बेसिकली आपको बता दी, आइडिया होगा आ, आपको हो जाएगा कि मेटा डेटा है, कुछ नहीं है। सो अगर आपको देखना है तो आप गूगल वगैरह भी कर सकते हैं। सो मैं एक नया फाइल क्रिएट करता हूँ यहाँ पर। एंड ये सब मैं इतनी स्पीड में क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये सब तो बेसिक काम है, uh, कोई भी प्रोग्रामर को आराम से कर सकता है। मैनिफेस्ट डॉट जेसन फाइल में यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ। एंड मैनिफेस्ट डॉट जेसन के साथ में एक हम लोग कंटेंट स्क्रिप्ट फाइल भी क्रिएट करेंगे। सो, मैं कंट्रोल एन न्यू फाइल लेकर स्क्रिप्ट डॉट जे एस फाइल में क्रिएट कर लेता हूँ। आप स्क्रिप्ट डॉट जे एस की जगह कुछ भी नाम रख सकते हैं, like app dot J S, extension dot J S. So manifest dot JSON file में जाने के बाद में हम लोगों को कुछ वैल्यूज़ यहाँ पे सेट करनी पड़ेगी या कुछ की पैराम्स हम लोगों को सेट करने पड़ेंगे। सो, सबसे पहला जो हमारा पैरामीटर हो जाएगा वो मैनिफेस्ट वर्जन हो जाएगा। So mani M A N I F E S T manifest underscore version. So जो करंट वर्जन अभी चल रहा है वो हमारा टू है। एंड यहाँ पर अब जो आप चीज़ें रखेंगे वो आप आपके हिसाब से कस्टमाइज रख सकते हैं। लाइक like, इसका जो नेम है वो क्या होने वाला है, जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। अगर आप क्रोम एक्सटेंशन जाके चेक करेंगे सो, जो टाइटल होगा वो हमारा गूगल, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने क्या करा कि क्रोम एक्सटेंशन के अंदर गया एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ डिफॉल्ट ऐप्स इन्होंने दे के रखे, लाइक डॉक्स है, उसका वर्जन है, तो ये डॉक्स उसका नेम हो गया। यहाँ पर जो ब्लू कलर का आपको दिख रहा है वो लोगो हो गया।
0.10 इसका वर्जन हो गया एंड इसका डिस्क्रिप्शन क्या हो गया, create and edit document. So हम लोग बेसिकली ये सब चीज़ें सेट करेंगे मैनिफेस्ट डॉट जेसन के अंदर एंड इसके पीछे का लॉजिक जो भी होगा वो स्क्रिप्ट डॉट जेएस के अंदर हमारा लिखा होगा। सो, यहाँ पर हम लोग नेम दे देते हैं like YouTube caching extension extension and इसका नेम तो हम लोगों ने सेट कर दिया। देन इसका डिस्क्रिप्शन आप सेट कर सकते हैं, D S C R I P T I O N description and description set कर सकते हैं लाइक सेव डेटा बैंडविड्थ, आप आपके हिसाब से कुछ भी इसको रख सकते हैं। एंड वर्जन भी आप आपके हिसाब से कुछ भी रख सकते हैं। लाइक अभी आप देख सकते हैं गूगल डॉक्स का वर्जन है 0.10। सो आप आपकी खुद की सीरीज इसमें चला सकते हैं। लाइक मैं चला रहा हूँ स्टार्टिंग से 1.0.0 हम लोग चला देते हैं बेसिक। सो नेक्स्ट पैरामीटर होने वाला है वो हमारा होगा कंटेंट स्क्रिप्ट्स। हम लोग जेएस का पाथ इसके अंदर देंगे। देन हम लोग एरे बनाएंगे। इस एरे के अंदर हम लोग फर्स्ट पैरामीटर देंगे मैचेस एंड यहाँ पर हम लोग एक एरे बनाएंगे एंड इस एरे के अंदर हम लोग यहाँ पर ऑल अंडरस्कोर यू आर एल्स दे देंगे। देन सेकंड हमारा हो जाएगा पैरामीटर जेएस का फाइल, ऑब्वियसली क्योंकि हमारा जो स्क्रिप्ट है वो कौन सा फाइल रन करेगा, मतलब मेन हमारा जो कंटेंट होगा वो किस में रिटर्न होगा। सो, आप जो भी फाइल क्रिएट कर रहे हो लाइक स्क्रिप्ट डॉट जेएस की जगह आप ऐप डॉट जेएस क्रिएट कर रहे हो, सो यहाँ पर आप वो वाला ऐप डॉट जेएस पास कर देना। सो अभी मेरा स्क्रिप्ट डॉट जेएस है तो मैं स्क्रिप्ट डॉट जेएस भी यहाँ पे पास करके इसको सेव कर देता हूँ। सो बेसिक हमारा काम मैनिफेस्ट डॉट जेसन का वर्जन हो गया, मैनिफेस्ट वर्जन हो गया, नेम हो गया, description, version and content scripts, matches and JS हम लोगों ने सेट कर दिया। एंड सिंपली अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग करके दिखाता हूँ आपको कि स्क्रिप्ट रन हो रही है नहीं। सो, यहाँ पर हम लोग टाइप कर देते हैं like x extension is working. मैंने इसको सेव किया। सेव करने के बाद हम लोग चलते हैं और सबसे पहले इसको इंपोर्ट करना सीखते हैं कि कैसे इसको हम लोग इंपोर्ट करते हैं। सो, आपको नया टैब ओपन करना है एंड नया टैब ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर टाइप करना है क्रोम एक्सटेंशंस। सो एक्सटेंशंस ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको डिफॉल्ट कुछ एक्सटेंशंस दिखेंगे एंड आप राइट हैंड साइड पे देखोगे मेरा डेवलपर मोड ऑलरेडी ऑन है। अगर आपका ऑन नहीं है तो सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका डेवलपर मोड है वो ऑन हो जाएगा। जैसे आप डेवलपर मोड ऑन करोगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, एक load unpacked, pack extension and update. So मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लोड अनपैक पे क्लिक करूँगा एंड लोड अनपैक पे क्लिक करने के बाद में आपने जहाँ पर एक्सटेंशन को रखा है, जैसे मैंने जो है वो अपाचे फोल्डर के अंदर एक यूट्यूब कैशिंग के अंदर एक फोल्डर बना के रखा है एक्सटेंशंस नेम का। सो मैंने वहाँ पर उसको रख के रखा है तो मैं वहाँ पर उसका लोकेशन, उसका जो फोल्डर है मैं उसको वहाँ पे ओपन कर लूँगा। सो मैं जाता हूँ other locations, computer, Var W W W H T M L and YouTube caching and extensions के ऊपर जाके मैं इसको यहाँ पे ओपन कर दूंगा सिंपली। सो ओपन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर यूट्यूब कैशिंग एक्सटेंशन, जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पे टाइटल दिया था वो हमारा आ गया है। एंड वर्जन जो है वो 1.0.0 यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों ने जो वर्जन दिया था। एंड सेव डेटा बैंडविड्थ इसका जो है वो डिस्क्रिप्शन है, आप डिटेल्स पे जाके देख सकते हैं यहाँ पर। So less than one M B का एक्सटेंशन है, इसकी कुछ आईडी क्रिएट हुई है, सेव डेटा बैंडविड्थ इसका डिस्क्रिप्शन है एंड बाकी के परमिशन आप इसको देख सकते हैं। एंड यहाँ पर हम लोग ये इसका जो लोगो है वो भी मैं फ्यूचर में सेट करूँगा। अभी मैंने लोगो का डायमेंशन जो है वो बनाया नहीं है, लोगो भी मैंने क्रिएट नहीं किया है, तो मैं एक अच्छा सा लोगो हम लोग इसको फ्यूचर वीडियोस में इसमें हम लोग उसको लगाना सीखेंगे। सो, अभी हमारा एक्सटेंशन जो है वो इनेबल हो चुका है, देख सकते हैं यहाँ पर। और अगर कुछ भी आपका एरर होगा, अगर आपने कुछ मिस्टेक करी होगी टाइप करने में, तो यहाँ पर आपको एक एरर आ जाएगा यहाँ पर, और आप उस एरर को क्लिक करके आप उसको चेक कर सकते हो कि एरर क्या है। मेक श्योर कि आपने ये सारी चीज़ें करेक्ट टाइप करी हो, नहीं तो आपका एक्सटेंशन जो है वो इंपोर्ट नहीं होगा, वो आपको एरर दिखाएगा। ओके, सो हमारा एक काम तो कंप्लीट हो गया। अब हम लोग चेक करते हैं कि हमारा एक्सटेंशन जो है वो वर्क कर रहा है या नहीं। सो मैं क्या करता हूँ, इंस्पेक्ट एलिमेंट पे क्लिक करता हूँ। इंस्पेक्ट एलिमेंट पे क्लिक करने के बाद कंसोल पे क्लिक करता हूँ। कंसोल पे क्लिक करने के बाद जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पर स्क्रिप्ट डॉट जे एस के अंदर कंटेंट जो फाइल है हमारी कंटेंट स्क्रिप्ट के अंदर हम लोगों ने एक्सटेंशन इज वर्किंग करके कंसोल लॉग दिया है। तो ऑब्वियसली बात है, अगर हम कोई भी कोई भी एक टैब खोलेंगे, कोई भी वेबसाइट हिट करेंगे, सो हमारा जो स्क्रिप्ट है वो रन होगा आप यहाँ पर। सो हम लोग चेक करते हैं। तो मैंने गूगल ओपन किया एंड आप देख सकते हैं यहाँ पर extension is working, script dot J S की फर्स्ट लाइन के अंदर हमारा ये जो लिखा हुआ है इसका code and extension is working. So हमारा यहाँ पर बेसिक काम खत्म हो गया कि हम लोगों ने एक्सटेंशन क्रिएट कर लिया, उसको इंपोर्ट करना सीख लिया। बट हम लोग अब क्या करने वाले हैं कि आप कोई भी वेबसाइट ओपन करोगे, लाइक अगर मैंने यहाँ पे स्टैक ओवरफ्लो ओपन किया या कोई भी मैं फाइल ओपन करूंगा या जब भी हमारा जो यूआरएल है वो चेंज होगा, सो हमारा हर बार वो एक्सटेंशन कॉल होगा। बट हम लोग क्या चाहते हैं कि एक्सटेंशन जब भी कॉल हो जब हम यूट्यूब डॉट कॉम पर हो, सो हम लोग क्या करेंगे, उसको एक्सटेंशन की कंटेंट स्क्रिप्ट से हम लोग उसको हैंडल करना सीखते सीखेंगे। और सीखने के पहले हम लोग क्या करते हैं कि एक्सटेंशन है उसके अंदर एक चीज़ और हम लोग करते हैं, हम लोग जो भी यूआरएल करंट यूआरएल पर अभी हम लोग हैं उसको हम लोग प्रिंट करके देखते हैं। लाइक अभी हम लोगों ने सिर्फ एक सैंपल हार्ड कोडेड खुद से एक्सटेंशन इज वर्किंग लिखा था, बट हम लोगों को तो इसका जो यूआरएल है, जो भी यूट्यूब की वीडियो आईडी है वो हम लोगों को एक्सट्रैक्ट करनी है और हमारे बैकएंड पर सेंड करनी है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इस यूआरएल को एक्सट्रैक्ट करना सीखते हैं कि हम लोग उसको यूआरएल को है जो हम लोग करंट यूआरएल है उसको एक्सट्रैक्ट कैसे करेंगे। सो हम लोग सिंपली कोड पे जाता हूँ मैं एंड यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, कॉन्सोल डॉट लॉग करता हूँ और हम लोग क्या करेंगे, window dot location dot H ref का यहाँ पे यूज़ करेंगे, L O C A T I O N location dot H ref. So window dot location जो है, window dot location dot H ref हम लोगों को क्या रिटर्न करता है, हम लोगों को करंट यूआरएल, पूरा यूआरएल रिटर्न कर देता है। सो मैं इसको सेव करूँगा देन सेव करने के बाद हम लोग इस एक्सटेंशन को, अगर जब भी हम कोई भी एक्सटेंशन के अंदर चेंजेस करेंगे सो मेक श्योर कि आप उसको reload करो एक्सटेंशन को। अगर आप reload नहीं करोगे एक्सटेंशन को तो आपका एक्सटेंशन वर्क नहीं करेगा, पुराना वाला ही आपका जो भी आपका कोड लिखा हुआ था वही चलेगा। ये वैसा ही है कि जैसे आपने अगर कुछ टाइप कर दिया एडी में, कोई भी अगर आप सी सी प्लस प्लस पे काम कर रहे हो, H T M L C S S पे काम कर रहे हो, तो आपने टाइप कर दिया बट सेव नहीं किया उसको, तो अगर आप टाइप कर दोगे और सेव नहीं करोगे तो आपको आउटपुट दिखेगा ही नहीं। बट एक्सटेंशन के केस में क्या है हमारा कि हमने अगर टाइप भी कर दिया, सेव भी कर दिया, बट हमको reload करना जरूरी है। अगर हम reload नहीं करेंगे तो वो स्क्रिप्ट जो है वो लास्ट जो कोड हमने लिखा था वही रन होगा। ओके, सो हम एक्सटेंशन पे जाएंगे एंड एक्सटेंशन पे जाने के बाद आप देख सकते हैं इनेबल डिसेबल बटन के पास में एक reload का ऑप्शन है। तो सिंपली आप इसको फर्स्ट सिंगल टाइम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रिलोडेड आ गया। एंड अगर कोई भी एरर आता है तो आपको रिमूव बटन के पास में एक एरर बटन भी दिखेगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको एरर्स दिख जाएंगे। ओके, सो अब हम लोग क्या करते हैं, इस पेज को रिफ्रेश मारते हैं वापस से एंड मैंने इसको किया रिफ्रेश। एंड रिफ्रेश करने के बाद आप देख सकते हैं window dot location dot H ref से हमारा जो लोकेशन है, हमारा जो करंट यूआरएल है वो एक्सट्रैक्ट हो गया। सो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे हमको इतने सब यूआरएल की ज़रूरत नहीं है एंड हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा फिल्टर आउट करने की कोशिश करते हैं। सो, हम लोग एक काम करते हैं, करंट यूआरएल है मैं उसको एक वेरिएबल के अंदर ले लेता हूँ, current URL equal to window dot location dot href, मैंने इसको एक करंट यूआरएल में ले लिया। एंड uh, इसको हम एक यूआरएल ऑब्जेक्ट के अंदर पास कर देते हैं ताकि हम लोग इसके होस्ट नेम, इसका क्वेरी पैरामीटर्स, सब बाकी सारी चीज़ें निकाल सकें। सो, मैंने यहाँ पे क्या करा, यहाँ पे कर दिया URL equal to new URL and इसके अंदर मैंने पास कर दिया current URL. And second thing is कि हम लोग क्या करते हैं कि इसका जो होस्ट नेम है हमारा, जो होस्ट नेम क्या होगा हमारा, अभी अभी करंट होस्ट नेम हमारा होगा गूगल डॉट कॉम। सो इसको सिर्फ हम लोग एक्सट्रैक्ट करके कॉन्सोल डॉट लॉग करते हैं। होस्ट नेम हम लोग क्यों निकालेंगे, क्योंकि हमको सिर्फ यूट्यूब डॉट कॉम पर ही हमारा जो स्क्रिप्ट है वो रन करना है। सो मैं क्या करूंगा, एक इफ की कंडीशन देके if host name is equal to equal to YouTube dot com then script run हो, एल्स स्क्रिप्ट रन ना हो, वहीं पे खत्म हो जाए। सो हम लोग क्या करेंगे, इससे अभी होस्ट नेम एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं। सो मैंने कॉन्सोल डॉट लॉग किया यहाँ पे एंड यू आर एल डॉट यहाँ पे होस्ट नेम आप देखेंगे उस ऑब्जेक्ट के अंदर एक मेथड है होस्ट नेम करके। सो वो क्या करेगी, जो हमारा करंट यूआरएल है उसमें से होस्ट नेम एक्सट्रैक्ट करेगी और वो रिटर्न कर देगी। सो मैं इसको सेव करूंगा एंड इसको मैं रिफ्रेश करूंगा। एंड रिफ्रेश करने के पहले आपको मैंने आपको जैसा कि बोला कि reload करना पड़ेगा, जैसा कि अब मैंने यहाँ पे सेव कर दिया बट मैंने इसको reload नहीं किया। सो अभी मुझे रिजल्ट जो है वो पुराना वाला ही देगा। सो मुझे एक्सटेंशन पे जाना पड़ेगा कि मैं इस पर reload मारूंगा। reload मारने के बाद मैं जैसे इसको रिफ्रेश करूंगा कोई भी टैब को, सो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो होस्ट नेम है उस, उस फंक्शन, उस जो फंक्शन है उसने हमको रिटर्न किया है होस्ट नेम। एंड uh, अगर आप यूट्यूब डॉट कॉम पे जाएंगे, लेट से मैं यहाँ पे जाता हूँ यूट्यूब डॉट कॉम, मैं यहाँ पे यूट्यूब डॉट कॉम पे जाऊँगा एंड uh, यहाँ यूट्यूब डॉट कॉम पे जाने के बाद आपको देख सकते हैं यहाँ पर script dot J S line number three पे यूट्यूब डॉट कॉम आपको रिटर्न कर दिया। सो, हम लोग अब क्या करेंगे कि इफ अगर हमारा U R L equal to equal to YouTube dot com हुआ, U R L dot host name अगर हमारा youtube.com हुआ, सो हमको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे मैं एक इक्वल टू और लगा देता हूँ, कॉन्सोल डॉट लॉग कर देते हैं येस। अगर ये youtube.com नहीं हुआ सो एल्स में लगा देता हूँ मैं console dot log, console dot log no. Simple simple सा जावास्क्रिप्ट है ये, तो सिंपल प्लेन जावास्क्रिप्ट है। सो मैं क्या करता हूँ, एक्सटेंशन को reload करता हूँ। reload करने के बाद मैं यहाँ पे जाके मैं इसको रिफ्रेश मारता हूँ। सो अब क्या होगा हमारा, अब हम लोग youtube.com पर हैं तो ही हमारी स्क्रिप्ट होगी। ओके, सो youtube.com, अच्छा www.youtube.com जो होस्ट नेम है वो रिटर्न कर रहा है www.youtube.com, बट मैंने यहाँ पर www नहीं दिया है, सो मुझे यहाँ पे www देना पड़ेगा। एंड इसको मैं सेव करूँगा, एक्सटेंशन को हम reload करेंगे एंड बूम। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हम लोग हमारा जो है येस आ गया। बट अगर मैं google.com पर जाऊँगा या कोई अदर आप वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको नो लिखा हुआ आएगा। लाइक मैं जाता हूँ यहाँ पर स्टैक ओवरफ्लो पे जाके देखते हैं हम लोग, स्टैक ओवरफ्लो पे जाएंगे। सो, जैसे मैं स्टैक ओवरफ्लो पे गया तो आप देख सकते हैं ये स्टैक ओवरफ्लो डॉट कॉम लिखा हुआ होस्ट नेम जो है वो stack overflow dot com return कर रहा है हम लोगों को। सो, यहाँ पर इसका नो आ गया। सो, हमारा एक काम कंप्लीट हो गया कि हम लोगों ने एक एक्सटेंशन को इंपोर्ट करके सिर्फ youtube.com आ रहा है तो ही हम लोगों ने इसको होस्ट नेम को एक्सट्रैक्ट किया यूआरएल एक ऑब्जेक्ट बना के। सो, अब हम लोग क्या करेंगे कि एक वीडियो है, हम लोग कोई भी एक वीडियो ले लेते हैं, लाइक यू मैं यहाँ पे आ, यहाँ पर मैं ले लेता हूँ नो कॉपीराइट सॉन्ग, या हम लोग हमारे चैनल का ही कोई वीडियो लेते हैं। tech reload के अंदर गया मैं। सो लाइक फर्स्ट वीडियो, लास्ट वीडियो मैंने क्रिएट किया था, create your own YouTube server, इस पर मैंने क्लिक किया। सो, अभी क्या हो रहा है हमारा कि जब भी मैं कोई भी वीडियो से एक वीडियो आप अभी वॉच कर रहे हो या आप youtube.com पर हो, अगर आप एक वीडियो से दूसरी वीडियो पे स्विच कर रहे हो सो आपका जो यूआरएल है, आपका जो पेज है वो reload नहीं हो रहा है। इसके कारण आपका जो यूआरएल है वो आपको वापस से सेट करने नहीं दे रहा है। लाइक like, आप यहाँ पर चीज़ समझना, लाइक like मैंने अभी एक youtube.com का वीडियो ओपन किया, राइट। सो हम एक काम करते हैं, इसको और अच्छे समझने के लिए पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर कॉन्सोल डॉट लॉग कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं करंट यूआरएल को हम लोग पहले लॉग करके दिखाता हूँ मैं आपको। सो मैं इसको reload करता हूँ एंड इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ। सो, अभी क्या हुआ, हमने पेज reload मारा, तो अगर हम पेज reload मारेंगे तो हमारा एक्सटेंशन भी reload होगा, एक्सटेंशन फिर से लोड होगा। एंड एक्सटेंशन अगर फिर से लोड हुआ है सो करंट यूआरएल फिर से निकलेगा हमारा, current URL window dot location dot href से आएगा, फिर यूआरएल के अंदर जाएगा ऑब्जेक्ट के अंदर, एंड इस ऑब्जेक्ट के अंदर होस्ट नेम हम लोग कॉल करेंगे और फिर हमको होस्ट नेम जो है वो रिटर्न करेगा। अभी हम लोग आप देख सकते हैं यहाँ पर H T T P S dot YouTube dot com, जैसे मैंने रिफ्रेश बटन पे क्लिक किया था तो H T T P S dot YouTube dot com V equal to जो यूट्यूब की हमारी वीडियो I D है वो हमको रिटर्न कर दी है। बट अगर आप मेरा वापस कोई वीडियो वॉच करते हो या लाइक आप कोई सा भी वीडियो वॉच करते हो, मैं कोई सा और वीडियो ले लेता हूँ, लाइक नो कॉपीराइट म्यूजिक के अंदर हम लोग जाते हैं।
एंड हम लोग नो कॉपीराइट साउंड के अंदर गया मैं और वीडियो के अंदर गया मैं एंड मैंने कोई सा भी वीडियो प्ले करा। सो आप देख सकते हैं कि हमारा जो है वो वापस से यूआरएल नहीं मिला, लेकिन हम लोगों का लोकेशन जो है वो चेंज हो गया है। बट हमारा जो हमारा जो window dot location dot H ref वो वापस से एग्जीक्यूट नहीं हुआ। सो, इसके लिए मैं क्या करने वाला हूँ कि हम हर एक सेकंड में हमारा यूआरएल चेक करेंगे। सेट इंटरवल नाम का एक फंक्शन जो है इनबिल्ट फंक्शन जावास्क्रिप्ट का होता है, वो हम लोग यूज़ करेंगे ताकि हर एक सेकंड में हमारा यूआरएल चेक हो। अगर अब अगर जो अभी हम लोग मेथड यूज़ कर रहे हैं, जब मैं रिफ्रेश मारूंगा जब तभी वो हमारा जो है हमको नया यूआरएल रिटर्न करेगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे रिफ्रेश मारा, सो मेरी जो वॉच आईडी है v equal to p underscore underscore eight zero ये जो है अभी हमारा आ गया। सो हमारा जो पेज है वो reload हुआ, उसके बाद ही हमारा एक्सटेंशन चला। बट हम लोगों को क्या करना है कि जब भी मैं वीडियो चेंज करूँ या वीडियो कोई फ्रिक्वेंटली चेंज होते जा रही है, बार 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 चेंज होती जा रही है, मैं वीडियो एक वीडियो से दूसरी वीडियो पे जा रहा हूँ, तो हमारा एग्जीक्यूट होना चाहिए कोड। सो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अभी इनिशियली मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक सेट इंटरवल नाम का एक फंक्शन यहाँ पे इनका डिफॉल्ट फंक्शन है वो मैं कॉल करता हूँ। एंड यहाँ सेट इंटरवल पे बनाने के पहले मैं एक काम करता हूँ, ये सारा जितना भी आइटम है मैं इसको एक फंक्शन में रिटर्न कर लेता हूँ। लाइक यूआरएल चेक के नाम से एक हम लोग फंक्शन बनाएंगे एंड इस यूआरएल चेक के अंदर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद मैं थोड़ा सा इसका इंडेंटेशन फिक्स कर देता हूँ एंड ठीक है। एंड सेट इंटरवल क्या करेगा कि हम एक फंक्शन देंगे और सेकंड इसके अंदर दो पैरामीटर हम लोग देंगे, एक फंक्शन का नाम एंड सेकंड पैरामीटर होगा हमारा टाइम कि कितने मिली सेकेंड्स के बाद उस फंक्शन को वापस कॉल करना है, रिपीटेटिव कॉल करना है हमको। सो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, ये सबसे फर्स्ट पैरामीटर हो गया हमारा URL check and second parameter हो गया हमारा कितने मिली सेकेंड्स में आपको उसको बार बार कॉल करना है। सो हम लोग को क्या करना है, हमको एक सेकेंड में करना है, तो एक सेकेंड में करने के लिए हम लोग थाउजेंड मिली सेकेंड यहाँ पे पास कर देंगे एंड इसको सेव करूंगा मैं। सो अब ये क्या होगा कि हम जब हर एक सेकेंड में ये हमारा यूट्यूब का जो यूआरएल है वो चेक करेगा। सो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक्सटेंशन को reload करके एक बार चेक करते हैं। reload किया, यहाँ पे कोई भी एरर नहीं आया एंड इस पेज को मैंने वापस लोड किया। एंड मैं क्या करता हूँ, कंसोल को लॉग को क्लियर कर देता हूँ ताकि जो एक्स्ट्रा आइटम है वो हमको नहीं दिखेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हर एक सेकेंड में जो है अब आपका जो स्क्रिप्ट है वो रन करके करेगा यहाँ पर। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे H T T P S dot YouTube dot com slash watch underscore ये this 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 this. So हमको बाकी चीज़ों से कोई मतलब नहीं है, हम एक और काम कर लेते हैं। यहाँ पर हमने एक स्टेप और आगे बढ़ गए हैं तो हमने होस्ट नेम भी एक्सट्रैक्ट कर ही लिया है। तो हम लोग v equal to जो व्यू I D है, हमको सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो के अंदर कोई भी वीडियो है उसके अंदर p underscore underscore eight zero something something जो हमारा व्यू की आईडी है वो उससे हम लोगों को मतलब है और यही चीज़ हम लोग डेटाबेस में स्टोर करके रखने वाले हैं। लाइक मैं आपको एक जो मेरा डेटाबेस है वो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ, जो मैंने आपको पहले भी दिखाया था मेरे पुराने वीडियोज़ के अंदर। सो यहाँ पर मैं फटाक से लॉग इन कर लेता हूँ इसके अंदर, पासवर्ड है हर।
ओके सो यहाँ पर मैंने जो है पहले से मैंने आपको दिखाया था पिछली वीडियो के अंदर कि मैंने क्रिएट किया हुआ है। सो मैं वीडियो यूआरएल्स के अंदर जाऊँगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर v equal to ये वाला जो हमारे वीडियो की आईडीज़ है वही मैंने स्टोर करके रखी है, बाकी का H T T P S dot YouTube dot com, क्योंकि हम लोगों ने वो क्यों स्टोर करके रखा है क्योंकि वो रिडंडेंट डेटा है, हम लोगों को उससे कोई मतलब नहीं है। हमको पता ही है कि जो वीडियो है वो यूट्यूब की है। सो हम लोग सिर्फ जो व्यू आई डी है v equal to I L N Q something something something, उसको ही हम लोग सिर्फ स्टोर करके रखने वाले हैं। सो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर आ, हम लोग इस पैरामीटर को एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। तो फटाफट चलता हूँ स्क्रिप्ट डॉट जे एस के अंदर। ओके सो ओके सो हम हम लोग क्या करेंगे अब कि हम लोग उस पैरामीटर जो है v equal to I D जो भी हम लोग उसको एक्सट्रैक्ट करना सीखेंगे। सो अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, U R L dot host name कर रहे थे and W W W dot YouTube dot com अगर ये अगर हमारा U R L host name होता है तो ये हमारी स्क्रिप्ट जो है वो एग्जीक्यूट होगी। सो हम लोग इस कॉन्सोल डॉट लॉग के अंदर क्या करते हैं, यस को हटा देते हैं। एंड uh, अभी हम लोगों uh, जैसा कि आप uh, जितनी भी सारी वीडियोस यूट्यूब के अंदर आप वॉच करते हैं, सो इसमें क्या होता है कि आप देखेंगे कि YouTube dot com slash watch question mark V, V जो है हमारा वो गेट का पैरामीटर की की है, वो सब जगह कांस्टेंट रहती है, वो हमेशा वी ही रहती है और उसके बाद हम लोगों को आईडी उसकी एक्सट्रैक्ट करनी है। सो हम लोग क्या करेंगे, कॉन्सोल डॉट लॉग करेंगे, U R L dot search parameter में दूंगा एंड डॉट गेट, क्योंकि वो गेट का एक पैरामीटर है। एंड यहाँ पर कौन सी की हम लोगों को एक्सट्रैक्ट करनी है, हम लोगों को वी, वी जो की है हमारी उसको एक्सट्रैक्ट करनी है और की के अंदर का डेटा हम लोगों को लेकर आना है। सो मैं इसको सेव करूंगा। सेव करने के बाद मैं क्या करूंगा, एक्सटेंशन को यहाँ से reload मार दूंगा। reload करने के बाद हम लोग इस पेज को रिफ्रेश करेंगे एंड मैं कंसोल क्लियर कर देता हूँ, कुछ वार्निंग्स अगर आ रही है तो उसको क्लियर कर देता हूँ मैं। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर youtube dot com and P underscore eight zero C U R something something something. So ये हमारा आ रहा है। सो हमारा जो यूट्यूब डॉट कॉम ये पूरा जो पूरी हमारी जो यू आर एल थी उसके लगा उसकी जगह हमको सिर्फ हमारा जो काम का पैरामीटर है सिर्फ वही एक्सट्रैक्ट हो रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लास्ट टाइम मैंने वी भी स्टोर किया था, बट इस टाइम मैं वी भी स्टोर नहीं करने वाला हूँ। सिर्फ जो हमारा कीज है वॉच यू आर एल है सिर्फ वही मैं यहाँ पर स्टोर कर करके रखूँगा। सो, अभी हम लोगों ने क्या किया, एक फटाफट से एक फ्लैशबैक ले लेते हैं। हम लोगों ने manifest dot JSON file create किया, script dot JSON file create किया एंड मैनिफेस्ट के अंदर हम लोगों ने मेटा डेटा दिया, हम लोगों ने डिस्क्रिप्शन है, नेम है, कंटेंट स्क्रिप्ट्स है, content script script dot J S बनाई हम लोगों ने। स्क्रिप्ट डॉट जे एस के अंदर हम लोगों ने एक फंक्शन बनाया एंड इसके अंदर हम लोगों ने यू आर एल चेक नाम का एक फंक्शन दिया एंड उसके अंदर हम लोगों को टाइम लिमिट दी वन सेकेंड कि हर एक सेकेंड में जो है हमारा वो कॉल होगा। उसके बाद हम लोगों ने यूआरएल को एक्सट्रैक्ट किया, उसके अंदर से होस्ट नेम को एक्सट्रैक्ट किया और उसके अंदर सर्च पैरामीटर एक्सट्रैक्ट करके हम लोगों ने वी दिया। एंड हम लोगों ने देखा कि हम लोग कैसे एक्सटेंशन को जो है वो इंपोर्ट करेंगे। सो, हमारा अभी का जो काम है वो सक्सेसफुली हो गया है। हम लोगों ने क्या किया, एक जावास्क्रिप्ट का एक्सटेंशन बनाया जिसके अंदर से हमारे हमने वी व्यू आईडी जो है, जो मतलब वॉच आईडी है हमारी, वो हम लोगों ने एक्सट्रैक्ट करके रख ली है। इस वीडियो के लिए इतना ही। मैं छोटे छोटे पार्ट्स करके काफ़ी सारी वीडियोस बनाने वाला हूँ, आप कंटिन्यूसली वॉच कीजिएगा। अगर कुछ दिक्कत आती है तो मैंने Instagram नीचे की लिंक देके रखी है, Instagram पे मुझे आप पूछ सकते हैं या आ, मुझे मेल कर सकते हैं। मेरा मेल आईडी मैं नीचे मेंशन करके रखा है info at the rate Harsh Agrawal dot me. अगर आपको कोई भी दिक्कत आता है, अगर आप इन सब पे नहीं हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं आपकी मदद करने के लिए जल्दी से जल्दी कोशिश करूँगा। सो, इस वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग पीएचपी से हम लोग इस जो भी हमारा वॉच आईडी आया है जो हमने एक्सट्रैक्ट किया है यहाँ पर देख सकते हैं P underscore eight zero zero C U R L zero eight जो हमारा व्यू आई डी है उसको हम लोग डेटाबेस में स्टोर करना सीखेंगे, टेबल क्रिएट करेंगे, डेटाबेस में उसको स्टोर करना सीखेंगे। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। जब तक के लिए आप देखते रहिए हमारा चैनल।